हे गाइस, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि प्रेगनेंसी के टाइम पर पेट का आकार एकदम गोल दिखना या फिर एकदम लंबा दिखना क्या संकेत देता है। काफ़ी गर्भवती महिलाओं का पेट गोल दिखाई देता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो काफ़ी गर्भवती महिलाओं का जो पेट का आकार होता है वो एकदम लंबा नज़र आता है। ऐसा क्यों होता है और लड़का होने के टाइम पर कैसा पेट नज़र आने लगता है, लड़की होने के टाइम पर कैसा पेट नज़र आने लगता है, इस बारे में भी इस वीडियो में चर्चा होने वाली है। ठीक है, तो मैं आपको ये भी बताऊंगी अगर आपका पेट कम निकलता है तो क्या संकेत देता है, पेट बहुत ज़्यादा बड़ा दिखाई देता है तो क्या संकेत देता है। तो पूरी जानकारी के लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा, समझना होगा ताकि सारे डाउट आपके क्लियर हो सकें। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि आप लोगों के एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर दबा लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं कि pregnancy में पेट का आकार गोल और लंबा क्यों दिखता है, फिर आपको सब कुछ अच्छे से समझाएंगे। देखिए, प्रेगनेंसी के पहली तिमाही में, मतलब एक से तीन महीने के अंदर, ये क्या होता है प्रेगनेंसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर। तो पहले तीन महीनों में पेट का जो आकार होता है वो ज़्यादा बड़ा दिखाई नहीं देता है, लेकिन जैसे ही आपका चौथा महीना स्टार्ट हो जाता है, यानी कि आपका जब दूसरा तिमाही शुरू हो जाता है, तो आपका पेट भी दिखना शुरू होने लगता है। ठीक है, और ख़ास करके प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही में आपका पेट का जो आकार होता है वो पूरा शेप लेने लगता है। आपका पेट लंबा दिख रहा है या फिर गोल दिख रहा है, ये चीज़ प्रेगनेंसी के तीसरी तिमाही में बहुत अच्छे से समझ में आती है, बहुत अच्छे से दिखाई देने लगता है पेट का आकार तीसरी तिमाही में। ठीक है, अब मैं आपको ये बताती हूँ, काफ़ी महिलाओं का पेट गोल दिखता है और काफ़ी महिलाओं का पेट का आकार लंबा दिखता है। अब पेट का जो आकार होता है वो लंबा तब ज़्यादा दिखता है जब आपका बच्चा हेड डाउन करता है, यानी कि प्रेगनेंसी जब आपकी आगे बढ़ती है, तीसरी तिमाही शुरू हो जाती है, सातवां आठवां नौवां महीना जब आपका स्टार्ट हो जाता है, तो इन महीनों में बच्चा अपनी पोजीशन जो है वो चेंज कर देता है, यानी कि उसका जो सिर है वो निचले हिस्से में आने लगता है। तो क्या होता है, निचला हिस्सा भारी दिखने लगता है, यानी कि निचला हिस्सा थोड़ा लंबा दिखाई देने लगता है। तो ये आपके बेबी के पोजीशन के ऊपर डिपेंड होती है। ठीक है, पेट का जो आकार लंबा दिखता है या फिर गोल दिखाई देता है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके बेबी के पोजीशन के ऊपर ही डिपेंड होती है। ठीक है, ये बताते हैं कि pregnancy में पेट कम निकलना या फिर ज़्यादा निकलना क्या संकेत देता है।
अब हम आपको ये
देखिए, जिन महिलाओं की फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है और वो ज़्यादा हेल्दी भी नहीं है, सब नॉर्मल है, ज़्यादा हेल्दी नहीं है, और जिनकी फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है तो उनका पेट बहुत जल्दी दिखाई नहीं देता है, थोड़े मतलब दूसरी तिमाही में निकलना शुरू हो जाता है। लेकिन कभी-कभी ये चीज़ आपको ध्यान रखनी चाहिए, जब आपका पेट टाइम से नहीं निकले, कम निकले या फिर आपके बच्चे की हलचल आपको महसूस ना हो, तो समझ लीजिए भाई ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। भाई पेट भी कम निकल रहा है, टाइम से नहीं बढ़ रहा है और आपका बच्चा भी हलचल नहीं कर रहा है, तो ये अनहेल्दी प्रेगनेंसी के अंतर्गत लक्षण आता है। ऐसे में आपको तुरंत से तुरंत डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। इतना क्लियर हुआ। अब मैं आपको बताती हूँ पेट ज़्यादा बड़ा कब निकलता है। देखिए पेट ज़्यादा बड़ा दूसरी प्रेगनेंसी में भी निकलता है, या फिर ट्विंस जो बच्चे होते हैं, जुड़वा बच्चे होते हैं गर्भ में, तब भी पेट बहुत जल्दी बड़ा दिखाई देने लगता है, ठीक है। जब दूसरी प्रेगनेंसी होती है तो उसमें क्या होता है, मांसपेशियां ऑलरेडी से ही लचीलापन आ जाता है उनमें, बहुत ज़्यादा शिथिल हो जाती हैं पहले से ही, तो इस वजह से क्या होता है, वो पेट बहुत ज़्यादा बड़ा दिखाई देने लगता है, ठीक है। तो ये सब नॉर्मल बातें हैं, आपको घबराना नहीं है, लेकिन आपको अपने बच्चे की किक पर हमेशा ध्यान देने की ज़रूरत है। आपको लगे आपका बच्चा हलचल नहीं कर रहा है, किक नहीं कर रहा है, तो भाई ऐसे में आपको जल्दी से जल्दी दिखाना चाहिए। मैं इसीलिए बोल रही हूँ कि हर एक गर्भवती महिला को अपने बच्चे की किक के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होनी चाहिए, हमेशा आपको ध्यान देना है, ठीक है। बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना है। आप हमेशा नोटिस करिए आपका बच्चा दिन में कितनी बार हलचल करता है, हर एक चीज़ आपको ही ध्यान रखनी पड़ेगी। जब भी आपको लगे बच्चा हलचल नहीं कर रहा है तो जल्दी से हॉस्पिटल जाइए, ठीक है। और देखिए मैं एक बात क्लियर कर दे रही हूँ, इसका लड़का और लड़की से कोई कनेक्शन नहीं होता है। काफ़ी बार आपने सुना होगा कि पेट लंबा दिख रहा है तो लड़का होगा, गोल दिख रहा है तो लड़की होगी, और पेट कम निकल रहा है तो लड़का होगा, पेट ज़्यादा निकल रहा है तो लड़की होगी। मतलब काफ़ी तरह के ऐसे मतलब सवाल होते हैं, काफ़ी तरह के आपने सुने होंगे। तो गाइस इनका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि इनका कोई साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है, ठीक है। ये सारे लक्षण गलत होते हैं और मुझ में भी काफ़ी सिम्टम्स गलत हुए हैं मेरे Baby Boy के टाइम पर। तो मैं बस आपसे इतना कहना चाहती हूँ कि लड़का लड़की होने का कोई भी लक्षण हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करता है। ये आपके बच्चे की पोजीशन के ऊपर भी डिपेंड करता है और आपकी बॉडी के ऊपर भी कुछ सिम्टम डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो होप करते हैं आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। अगर हमारी इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।